दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप GrowwApp में BasketOrder कैसे बना सकते हैं ताकि आपका ट्रेडिंग अनुभव और भी आसान और संगठित हो जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो चलिए यहां हम GrowwApp को ओपन करते हैं। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहां BasketOrder का ऑप्शन होता है। इसमें आप किसी भी इंडेक्स में बास्केट बना सकते हो। जैसे अगर आपको निफ्टी 50 में बास्केट बनानी है तो इसका डेमो मैं आपको दिखा देता हूं। बाकी आप इसी तरीके से दूसरे इंडेक्स में भी बना सकते हो। अब हम निफ्टी 50 पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर आपके सामने यह ऑप्शन आ जाएगा। यहां हम ऑप्शन चैन के जरिए BasketOrder बना सकते हैं। जैसे ही आप ऑप्शन चैन में आते हो, यहां आपको सभी कॉल और पुट ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। साथ ही यहां ऊपर आपको एक्सपायरी डेट भी देखने को मिल जाएगी। अब हम BasketOrder बनाना शुरू करेंगे। यहां आप क्विक बास्केट का ऑप्शन देख रहे हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक बॉक्स टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। क्विक बास्केट जैसा इसका नाम है, उसी तरह इसका उपयोग भी काफी आसान है। अब आपको जिस भी कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन को ऐड करना है उस बॉक्स पर क्लिक करना है। जैसे मुझे 21900 का कॉल ऑप्शन ऐड करना है तो मैं उस पर क्लिक करूंगा। इसके बाद नीचे ऐड बाय और ऐड सेल का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप बास्केट के जरिए शॉर्ट पोजीशन बनाना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं बाय के लिए बता रहा हूं, तो हम बाय पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप बाय पर क्लिक करेंगे यह कॉल ऑप्शन बास्केट में ऐड हो जाएगा। अब पुट ऑप्शन के लिए भी यही प्रोसेस है। जिस पुट ऑप्शन को ऐड करना है उस पर क्लिक करें और ऐड बाय पर क्लिक करें। अब हमारा एक कॉल ऑप्शन और एक पुट ऑप्शन बास्केट में ऐड हो गया है। इसी तरह आप और भी कॉल और पुट ऑप्शंस ऐड कर सकते हो। बस जिसको भी ऐड करना है उस बॉक्स पर क्लिक करें और ऐड पर क्लिक करें। अब हमारा बास्केट तैयार हो गया है। यहाँ व्यू बास्केट का ऑप्शन दिख रहा है, जिस पर क्लिक करने पर चार्ट में आपके सभी ऑर्डर्स दिख जाएंगे। साथ ही इस साइड में आपको मार्जिन भी दिखेगा कि आपने जितने ऑप्शंस ऐड किए हैं उनके लिए कितना मार्जिन चाहिए। यहां पर आपके पास अभी एक एक लॉट है। अगर आपको ज्यादा लॉट चाहिए तो प्लस या बॉक्स बटन का इस्तेमाल करके आप लॉट की संख्या बढ़ा या घटा सकते हैं। अगर आप सभी कॉल और पुट ऑप्शंस में एक साथ क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हो तो सेम क्वांटिटी का ऑप्शन सेलेक्ट करें और प्लस बटन पर क्लिक करें। इससे सभी कॉल और पुट ऑप्शंस की क्वांटिटी एक साथ बढ़ेगी। मार्जिन अपडेट करने के लिए आप यहां रिफ्रेश बटन पर क्लिक कर सकते हैं। साथ ही यहां चार्जेस भी देख सकते हैं, जिसमें 80 का ब्रोकरेज और कुछ अन्य चार्जेस और जीएसटी शामिल हैं। अगर आप इस बास्केट को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करें।
एक ही क्लिक में पूरा BasketOrder एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर आप बास्केट को क्लियर करना चाहते हैं तो क्लियर ऑल पर क्लिक करें। इससे आपका पूरा बास्केट क्लियर हो जाएगा। दूसरे इंडेक्स में बास्केट बनाने के लिए बस उसे ओपन करें, ऑप्शन चैन में जाएं और क्विक बास्केट का ऑप्शन चुनें। यह तो होगी क्विक बास्केट की बात। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब बात करते हैं आईआरएफसी शेयर की, यानी Indian railway finance corporation share के बारे में। आप सभी को इसके बारे में पता ही होगा, तो चलिए शुरुआत करते हैं। रेलवे के इस शेयर ने निवेशकों का ध्यान खींच लिया है। ट्रेडिंग के दौरान इसमें दस दशमलव एक एक प्रतिशत की उछाल आई, जिससे इसका भाव एक सौ अट्ठावन रुपए तक पहुंच गया। कारोबार के अंत में यह शेयर आठ प्रतिशत से अधिक बढ़कर एक सौ पचपन दशमलव पचपन रुपये पर बंद हुआ। इस साल 2024 में अब तक यह शेयर कुल मिलाकर चौवन दशमलव सतहत्तर प्रतिशत बढ़ चुका है। एक्सपर्ट का मानना है कि निवेशक इसमें खरीदारी कर सकते हैं। शेयर बाजार में मचे हाहाकार के बीच बुधवार को रेलवे से जुड़ी company Indian railway finance corporation IRFC limited के शेयरों पर निवेशक टूट पड़े। ट्रेडिंग के दौरान इस शेयर में दस दशमलव एक एक प्रतिशत की तेजी आई और भाव एक सौ अट्ठावन रुपए पर पहुंच गया। कारोबार के अंत में शेयर आठ प्रतिशत से ज्यादा बढ़कर एक सौ पचपन दशमलव पचपन रुपए पर पहुंच गया। इस कीमत पर यह शेयर 2024 में अब तक चौवन दशमलव सतहत्तर प्रतिशत चढ़ चुका है। हालांकि यह दो सौ उनतीस दशमलव पांच रुपए के अपने ऑल टाइम हाई से बत्तीस दशमलव बीस प्रतिशत डिस्काउंट पर कारोबार कर रहा है। बता दें कि 15 जुलाई 2024 को शेयर ने इस स्तर को टच किया था। बता दें कि आईआरएफसी 4 नवंबर को अपने सितंबर 2024 तिमाही के नतीजों की घोषणा करने वाली है। इस बैठक में कंपनी का बोर्ड वित्तीय वर्ष 2024-25 एफवाई पच्चीस के लिए शेयरधारकों को अंतरिम डिविडेंड देने पर भी विचार करेगा। डिविडेंड की रिकॉर्ड तिथि 12 नवंबर 2024 होगी। जैनम ब्रोकिंग में तकनीकी रिसर्च हेड किरण जानी ने बिजनेस टुडे टीवी को बताया कि शेयर ने 230 रुपए के अपने रिकॉर्ड उच्च स्तर से सुधार देखा है। हम छोटी अवधि में एक सौ पचहत्तर एक सौ अस्सी रुपए का टारगेट प्राइस देख सकते हैं। SEBI registered विश्लेषक ए आर रामचंद्रन ने कहा कि आईआरएफसी शेयर निकट अवधि में एक सौ इकहत्तर रुपये तक जा सकता है।
स्टॉक बॉक्स के तकनीकी विश्लेषक कुशल गांधी ने कहा कि हम एक सौ पचहत्तर रुपये के टारगेट प्राइस के साथ एक व्यापारिक अवसर की उम्मीद करते हैं और एक सौ इकतालीस रुपये पर स्टॉप लॉस बनाए रखने की सलाह देते हैं। बता दें कि आईआरएफसी एसेट्स के अधिग्रहण या निर्माण के फंडिंग के लिए फाइनेंस मार्केट से पैसे उधार लेती है। इसे भारतीय रेलवे या रेल मंत्रालय के तहत किसी इकाई को पट्टे पर दिया जाता है। सितंबर 2024 तक सरकार के पास इस नवरत्न कंपनी में छियासी दशमलव छत्तीस प्रतिशत हिस्सेदारी। सो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।